हाय दोस्तों, आज डेट है चार जनवरी और हम लोग आज शुरू करेंगे एडिटोरियल द हिंदू एडिटोरियल, जिसमें है India's rights record Americans blinkered vision, मतलब इंडिया का, भारत का मानवाधिकार रिकॉर्ड, मतलब जो अधिकार होता है उसकी बात की जा रही है, और अमेरिका ब्लिंकर्ड विजन, ब्लिंकर्ड मतलब होता है धुंधला, हम जो अमेरिका का धुंधला विजन, उस पर बात करेंगे। तो let's start. Recent Indian foreign policy has a checkered record. The vacillations over the Taliban resuming control in Afghanistan being one instant. हालांकि रिसेंट में, मतलब रिसेंट मतलब जल्दी में ही जो भारत की विदेशी नीति है उसने एक विचित्र रिकॉर्ड लिया है। एंड वैसिलेशन मतलब होता है उतार चढ़ाव, किसमें, अफगानिस्तान में जो तालिबानियों ने जो कंट्रोल ले लिया है उसकी बात कर रहे हैं। But it can not be denied that Prime Minister Narendra Modi has been remarkably successful in maintaining cordial Indian relations with Washington under United States President Joe Biden despite overt wooing of former President Donald Trump. इसमें यह बोला जा रहा है कि लेकिन बट लेकिन इसमें इस बात को कोई नकार नहीं सकता कि जो नरेंद्र मोदी अपने प्रधानमंत्री जी हैं, उन्होंने एक कॉर्डियल मतलब एक हार्दिक मतलब खुशनुमा रिलेशन किसके साथ, जो बाइडन के साथ, अमेरिका के प्रेसिडेंट के साथ तय किया है। अब लिखा है कि overt wooing of former President Donald Trump, लेकिन जब डोनाल्ड ट्रंप का शासन था तो उस समय इन्होंने क्या किया था, भारत को लुभा रहे थे, मतलब तंग कर रहे थे, लेकिन उनके बावजूद भी इन्होंने मेंटेन करके रखा है अपने प्रधानमंत्री जी ने। एकोमोडेटिंग, एकोमोडेटिंग मतलब होता है मिलन, मिलनसार type. India is considered a critically critical ally by the United States, the only designated major defense partner and ambassador designate to India Eric Garcetti told the Senate, few nations are more vital to the future of American security and prosperity than India. ये बोला जा रहा है कि जो भारत है वो यूनाइटेड स्टेट के लिए बहुत एक महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण है। क्रिटिकल एली, क्रिटिकल एली मतलब होता है महत्वपूर्ण देश, क्रिटिकल एली मतलब होता है महत्वपूर्ण देश। द ओनली एली मतलब होता है दोस्त और क्रिटिकल मतलब महत्वपूर्ण यहाँ पर है, यहाँ पर यही बोला जाएगा। The only designated major defence partner, अच्छा ये तो हो गया। इसमें ये बोल रहे हैं कि ये बोला जा रहा है कि एम्बेसडर डेजिग्नेट, उन्होंने भाषण दिया है किसमें, सीनेट में, कि कुछ ही राष्ट्र हैं जो भारत से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है किसके लिए? अमेरिका की सिक्योरिटी और समृद्धि के लिए। प्रॉस्पेरिटी मतलब समृद्धि और अमेरिका की सिक्योरिटी मतलब संरक्षा के लिए, रक्षा के लिए। In Delhi last October US Deputy Secretary of State Wendy Sherman said of India's purchase of Russian military equipment, we have been quite public about any country that decide to use S four hundred. पीछे, पिछले लास्ट अक्टूबर में यूएस के जो सेक्रेटरी थे, सेक्रेटरी हैं वेंडी शर्मन ने, उन्होंने बोला कि हम लोग काफ़ी सार्वजनिक हो रहे हैं, पब्लिक मतलब सार्वजनिक हो रहे हैं कि any country that decide to use S four hundred, और उस पर बोलना काफ़ी सार्वजनिक हो रहा है कि हम उस पर कोई अगर country S four hundred use कर रहा है तो उस पर हम बोल रहे हैं। We think that it is dangerous, और हम देखिए बोल रहे हैं ना कि हम काफ़ी सार्वजनिक बोल रहे हैं। We think that it is dangerous, ये कह रहे हैं कि ये हम सोच रहे हैं कि ये काफ़ी डेंजरस है and not in anybody security interest, और ना ही किसी के आ, सुरक्षा के लिए है ये। But our authority did not think it necessary to but our rebuke her for flagrant discourtesy on Indian soil. लेकिन अब हम और ये बोल रहे हैं श्रीमान जी कि ये जो आ, उनका बोलना हुआ था सेक्रेटरी का कि ये कोई एक महत्वपूर्ण डील नहीं है, डील और जो लोगों की सुरक्षा और लोगों के हित में नहीं है, उस पर ये बोल रहे हैं कि हम और हम लोग की authority Indian government Indian government इस पर उनके कोई कोई टोक नहीं रहा है और उनके इस अभद्र बोली पर कोई उनको टोक नहीं रहा है, मतलब बोल नहीं रहा है। For what Indian for what American defence minister Lloyd James Austin third called shared value, और इन्होंने क्या है कि जो डिफेंस मिनिस्टर हैं लॉयड जेम्स ऑस्टिन थर्ड ने इसे एक साझा वैल्यू बोला है, जबकि Washington takes an accommodating view of widespread India downgrades in indices considered credible in assessing democratic norms and human rights. जबकि क्या है जो Washington takes an accommodating view मतलब एक मिलनसार व्यू रखा है किसका, जो भारत भारत में जो फैला हुआ है, क्या भारत में जो डाउनग्रेड्स हुआ किसमें, उसके डेमोक्रेटिक नॉर्म में, जो उसका मूल्य असेसिंग मतलब होता है मूल्यांकन, तो उसमें जो उसके लोकतांत्रिक मानदंड में जो हानि हुई है और ह्यूमन राइट्स और लोगों के मानवाधिकार पे जो कमी आई है उस पर ये क्या कर रहा है, एक मिलनसार व्यू रख रहा है। लाइक इजराइल, इजराइल की तरह India finds that Washington's embrace provides a certain immunity from international criticism. ये बोल रहे हैं कि इजराइल की तरह भारत को भी जैसे जैसे वाशिंगटन इजराइल को गले लगा लिया है, वैसे इंडिया को भी वाशिंगटन गले लगा लिया, जिसके वजह से भारत को इम्यूनिटी मिल रही है, प्रतिरक्षा मिल रहा है फ्रॉम इंटरनेशनल क्रिटिसिज्म, मतलब विदेशों से जो क्रिटिसिज्म होता है उससे इससे सुरक्षा मिल रही है। The US State Department's country report on human rights practices itself last March record significant human rights issues in India, including extrajudicial killing, torture, arbitrary arrest, detention, violence against minorities, unjustified harassment of journalists and censorship and blocking of website. यहाँ पर बोला जा रहा है यूएस स्टेट डिपार्टमेंट कंट्री एक रिपोर्ट जारी करती है किस पर, ह्यूमन राइट्स पर, ह्यूमन राइट्स मतलब मानव मानव अधिकार पर एक अपने लास्ट मार्च में एक रिकॉर्ड निकाली थी, उसमें से लिखा था significant human rights is issue. Significant मतलब महत्वपूर्ण, मानव मानव अधिकार बहुत एक महत्वपूर्ण issue in India including extra judicial killing, मतलब जब न्याय, जब सर जज के द्वारा, जब कोर्ट के द्वारा जब कोई न्याय नहीं आया है, उससे पहले भी अगर किसी को टॉर्चर कर दे रहे हैं, किसी को मार दे रहे हैं, उसको हम एक्स्ट्रा जुडिशियल किलिंग बोलेंगे। टॉर्चर कर रहे हैं किसी को, आर्बिट्रेरी अरेस्ट मतलब मनमाने तरीके से किसी को अरेस्ट कर रहे हैं, डिटेंशन मतलब किसी को उसके घर पर ही निगरानी लगा देना, वायलेंस अगेंस्ट माइनॉरिटीज़, वायलेंस मतलब हिंसा, किस माइनॉरिटीज़ मतलब जो जिसकी जनसंख्या कम है, जैसे मुसलमान हो गए, ईसाई हो गए, इन लोगों के ऊपर जो वायलेंस हिंसा होता है उस पर बात की गई है। अनजस्टिफाइड हैरेसमेंट ऑफ जर्नलिस्ट, जो पत्रकार हैं उन पर कोई बेतुका तरीके से हैरेसमेंट किया जा रहा है। Censorship and blocking of website, जिस प्रकार से अभी देख रहे होंगे कि न्यूज़ में आता है कि आज बीस साइट बंद हो गई, तो इन सब चीज़ों को भी बात की जा रही है। India is rated poorly by the US based Freedom House, which called it partially free. Sweden's V-Dem Institute, which dubbed it an electoral, electoral autocracy. The Economist Democracy Index and the Stockholm, Stockholm Institute for Democracy, which India had helped in help to establish. ये बोला जा रहा है कि India rated poorly by the US based Freedom, एक यूएस के द्वारा एक फ्रीडम हाउस एक रिपोर्ट जारी की जाती है, इसमें उसको क्या बोला गया, फ्रीडम हाउस के द्वारा इसे पार्शली फ्री मतलब आंशिक फ्री बोला गया है। And Sweden's V Dem Institute which dubbed it an electoral autocracy, और इसे स्वीडन we Dem institute इसे क्या बोला है, चुनावी निरंकुशता बोला है।
The Economics Democracy Index and the Stockholm Institute, जबकि ये दोनों जो इंस्टीट्यूट हैं the economic Economics Democratic Democracy Index and the Stockholm Institute for Democracy, लोकतंत्र के लिए जो है, ये दोनों दोनों में इंडिया ने सहायता की है, उसकी बनने में मदद की है। A year ago, India ranked 142 in the World Press Freedom Index of Reporters Without Borders. जो एक वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स जारी किया जाता है ऑफ रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स, ये एक संस्था है उसके द्वारा, तो इसमें इंडिया को 142 रैंक मिला और कितने देशों में, 180 देशों में, 180 देशों का जो सर्वे होता है उसमें भारत को 142 रैंक आया। मतलब सोचिए कि जो 142 देश, 142 देश भारत से अच्छे हैं, ये सोचने, ये देखा जाएगा इसमें। मतलब कि अगर नॉर्वे सबसे टॉप पर है जिसमें मीडिया जो है एकदम फ्री है, लेकिन भारत में कितना ज़्यादा मीडिया प्रभावी है गवर्नमेंट से, इसमें ये देखने को मिल रहा है। The US Commission on International Religious Freedom has for successive years recommended that India be listed as a country for particular concern due to its treatment of Muslim and Christians. ये एक यूएस कमीशन मतलब यूनाइटेड स्टेट्स आयोग के द्वारा एक इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम एक रिपोर्ट ये भी है। इसमें दिखाया गया है कि सीपीसी पर्टिकुलर कंसर्न, इसमें ये भी एक रिपोर्ट है। इसमें क्या होता है कि जो माइनॉरिटी लोग होते हैं उन पर जो अत्याचार के सेंस होते हैं उस पर एक रिपोर्ट जारी करती है। इसमें देखते हैं भारत की क्या स्थिति है। India is ranked the Open Doors World Watch List for extreme Christian persecutions below Syria. इसमें देखा गया कि यहाँ पर थे हम लोग ना, ये जो कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न, इसमें क्या होता है कि ये एक, ये यूनाइटेड स्टेट ऑफ सेक्रेटरी के द्वारा ये जारी की जाती है और इसका हेड होते हैं प्रेसिडेंट ऑफ यूएस के प्रेसिडेंट होते हैं। और इसमें ये जो सीपीसी होता है ना, कंट्री ऑफ पर्टिकुलर कंसर्न, इसमें बेसिस क्या होता है कि क्रुएल्टी होता है, इनह्यूमन नेचर होता है, डिग्रेड मतलब वायलेंस होता है, डिग्रेड होता है, वायलेंस होता है, ये सब अगर किसी एक रिलीजियस पर होता है तो उस पर ये एक रिपोर्ट अपनी जारी करती है सीपीसी। एंड, एंड India is ranked in Open Doors World Watch list for extreme Christian persecution below Syria. और ये भी एक रिपोर्ट है ओपन डोर्स वर्ल्ड वॉच, जिसमें भारत का जो रैंक है ना, मतलब एक्सट्रीम, एक्सट्रीम लेवल है, मतलब Christian persecution below Syria. Persecution मतलब होता है हिंसा टाइप, मतलब कि, अम, क्रिश्चियन लोगों पर, ईसाई लोगों पर इतना ज़्यादा हिंसा होती है जो कि सीरिया, इराक और सऊदी अरेबिया से थोड़ा सा ही ऊपर है भारत। The US government had ignored all these findings to the dismay of non-governmental organization NGOs and activists due to Narendra Modi Modi's positioning India as a, an indispensable partner and his government has no sympathy for NGOs portraying their conclusions as biased, as biased and uninformed. इसमें बोला जा रहा है कि जो द यूएस गवर्नमेंट है, भा-, यूनाइटेड स्टेट की, संयुक्त राष्ट्र की जो, अ, गवर्नमेंट है वो सब कुछ इग्नोर कर देती है। क्यों? किसका मतलब जो भी एन जी ओज होते हैं उन पर जो मानवाधिकार पर बात करते हैं उन सबके व्यू को, उन सबकी रिपोर्ट को ये यूएस गवर्नमेंट इग्नोर कर देती है। क्यों? क्योंकि जो नरेंद्र मोदी गवर्नमेंट है वो भारत के लिए, अब यूनाइटेड स्टेट के लिए बहुत एक अनिवार्य रिलेशन है इनके साथ, यूएस के साथ। एंड his government, किसकी? मोदी जी की गवर्नमेंट जो है, मेंट हैज़ नो सिंपैथी। मोदी जी की बोला जा रहा है कि मोदी जी की जो गवर्नमेंट है उसमें कोई भी सिंपैथी, एनजीओ के लिए भी कोई सिंपैथी नहीं है। Portraying their conclusion as best biased and uninformed. और उनका जो उनका जो कंक्लूजन होता है मोदी जी का, वो एक बायस्ड होता है और एक अनइन्फॉर्म्ड, मतलब बेमतलब का। वैश्विक मीडिया की बात की जा रही है। Diplomacy does not proceed according to ethical standard nor does the global media. बोला जा रहा है कि जो कूटनीति है वो does not proceed according to जो नैतिक मानव मानक मानक होते हैं उससे कूटनीति भी नहीं चल सकती और ना ही ग्लोबल मीडिया, वैश्विक मीडिया नहीं चल सकती। Six dying in a gust of wind in Australia and six in all Illinois warehouse collapse makes headlines while reporter does not reports that every 25 minutes and Indian women commit suicide, 48% dying in volcanic eruption in Java and 208 in typhoon in Philippines are not the newsworthy. बोला जा रहा है कि जो Six dying in gust of wind Australia, Australia में छः लोग मर गए किससे, हवा के झोंके से, तो वो न्यूज़ में आ गया। Six in Illinois warehouse collapse make headlines, जो इलिनॉयस वेयर हाउस गोदाम में छः लोग मर गए उसकी रिपोर्ट आ गई, जबकि भारत में 25 मिनट में कितने लोग, अड़तालीस पच्चीस, while report that 25 minutes and Indian women commit suicide, every 25 minute में एक लोग सुसाइड करते हैं, एक औरत इंडिया में, और 48 पर्सन्स मतलब 48 लोग किसमें मर गए हैं, वॉल्केनिक इरप्शन हुआ था जावा में, एंड 208 लोग किसमें, टाइफून इन फिलीपींस, फिलीपींस में एक टाइफून एक, एक जियोग्राफिक कंडीशन बनती है उसमें मर गए थे। तो वो सब न्यूज़ के लिए नहीं है, नॉट लिखा है ना, not news worthy, ये न्यूज़ लायक नहीं है। Nor is the current heroic popular, popular क्या लिखा है, popular, popular demand in Sudan for democratic government. और ना ही ये भी न्यूज़ में है कि ये कोई सूडान में लोकतंत्र के लिए लोग मांग कर रहे हैं, ये भी न्यूज़ में नहीं है। In past time third world leaders in countries such as India, Malaysia, Indonesia and Nigeria try to create a rival media platform. बोला जा रहा है कि जो थर्ड कंट्रीज थे पास्ट टाइम मतलब भूतपूर्व समय में, बहुत बहुत पहले नहीं बोल सकते, भूतपूर्व समय में, उसमें बोला जा रहा है कि third world leaders, third world countries जो होती है developmental countries, D developmental countries जो होती हैं वो India's, India, Malaysia, Indonesia and Nigeria try to create, ये लोग क्या कर रहे थे, एक प्रतिद्वंदी मीडिया प्लेटफॉर्म बनाने के तैयार में थी, लेकिन क्या हुआ, and Qatar, China and Russia started 24 hour news channels. और, और कतर, चाइना और रसिया क्या करते twenty four, twenty four hour news channel प्रसारित करने का प्रोग्राम बना लेते हैं, but can not match the resource. और जब लेकिन क्या हुआ कि वो संसाधन को मैच नहीं कर सके, मतलब प्राप्त नहीं कर सके, and reach of the interest waste, interest मतलब आरोप, और वो कहाँ तक, आरोप तक पहुँच गए। West dominated, dominated English medium news ecosystem which include soft power asset, assets such as music, film and culture. और बोला जा रहा है कि वेस्ट, वेस्ट कल्चर जो होता है ना, तो इसी तरह वेस्ट कंट्री जैसे अमेरिका हो गया, ये सब जो ब्रिटेन हो गया, ये सब वेस्ट कल्चर बोले जाते हैं। तो वेस्ट कंट्रीज है जो, ये डोमिनेट मतलब, डोमिनेट मतलब होता है प्रभावशाली। इंग्लिश मीडियम न्यूज, जो इंग्लिश मीडियम का जो न्यूज़ होता है, इंग्लिश में जो न्यूज़ होता है, उसमें एक इकोसिस्टम, इकोसिस्टम मतलब होता है कि जहाँ पर एक जियोग्राफिक पर्सपेक्टिव से इकोसिस्टम मतलब होगा कि एक बैलेंस चेन होता है। तो इसमें भी ये लोग क्या कर दिए हैं कि एक ऐसा वातावरण तैयार कर दिए हैं सॉफ्ट पावर एसेट संपत्ति के तौर पे कि म्यूजिक के द्वारा, फिल्म के द्वारा एंड कल्चर के द्वारा ये मीडिया को प्रभावित कर रहे हैं, लोगों को प्रभावित कर दे रहे हैं। Hence the Central Intelligence Agency is portrayed as all knowing despite its object failure in the Bay of Pigs invasion, Iraq's nuclear weapons and the Afghan army capabilities. इसमें बोला जा रहा है हालांकि the central CIA जो जैसे इंडिया की रॉ है ऐसे ही यूएसए की सीआईए है, सीआईए है। इस पोर्ट्रेट ऑल नहीं, पोर्ट्रेट मतलब उसको प्रस्तुत किया जाता है कि सब कुछ जानती है डिस्पाइट इट्स फेलर। एक फेलर यहाँ पर एक ही नहीं तीन फेलर की बात की गई। The Bay of Pigs invasion एक कोई समस्या थी उस पर उनका फेलर हुआ, इराक न्यूक्लियर वेपन्स पर फेल हुए और अफगानिस्तान आर्मी कैपेबिलिटीज, जैसा कि आप लोग सब लोग जानते हैं कि अफगानिस्तान में बहुत सालों से अमेरिका की फौज थी, फिर कुछ धीरे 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 वहाँ से छोड़कर हटी गई। World news in curated by a handful of Western capitals, the readouts being for the domestic audience which can enjoy the US and its allies forever fulminating against opponent who meekly submit to the diatribes. अब इसमें बोला जाए वर्ल्ड न्यूज जो विश्व न्यूज है वो क्यूरेट मतलब प्रभावी हो गई किसके द्वारा, वेस्टर्न कैपिटल्स, कुछ राजधानियां हैं जो वेस्टर्न में, वेस्टर्न मतलब ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ, तो यहाँ पर दिशा वाली जो वेस्ट में है उससे क्या होता है रीड आउट्स प्रभावित हो गई हैं, reads out being for the domestic audience, और जो न्यूज चैनल्स हैं वो प्रभावित हो गए हैं और किस केवल डोमेस्टिक मतलब घरेलू बात पर, घरेलू जो वहाँ के लोग हैं जनता उनको बहुत आराम से प्रभावित करते रहे। Which can enjoy the US, which can enjoy the US and its allies forever fulminating against opponent. और क्या कर रहे हैं ये जो न्यूज चैनल है ये क्या कर रहे हैं कि जो अपोनेंट्स हैं, अपोनेंट्स लीडर्स हैं उनको एक मजाक की तरह बना दे रहे हैं। Who meekly submit to the diatribes, जो diatribes submit to the diatribes, diatribes मतलब होता है अभियोग, मतलब जो जब कोई पावर में होता है तो उस, उस पर ज़्यादा से ज़्यादा आरोप लगाते हैं, जो आरोप लगाने वाले होते हैं उसको हम डायट्राइब्स बोलते हैं। Threats of massive consequences and severe economic cost, threats of massive consequences and severe economic cost against Russia by G7 countries and the European Union are blandly announced without reference to what might be Russia concern for its own security. इसमें बोला जा रहा है कि जो एक बहुत मैसिव मतलब बहुत बड़ा परिणाम हुआ है एंड सीवियर इकोनॉमिक कॉस्ट मतलब सीवियर मतलब बहुत खतरनाक इकोनॉमिक मतलब आर्थिक कॉस्ट मतलब रुपये से संबंधित जो है वो अगेंस्ट रसिया के द्वारा, किसके द्वारा, जी सेवन कंट्रीज के द्वारा जो तैयार किया गया है और यूरोपियन कंट्रीज यूनियन के द्वारा, वो रसिया को ये नहीं सोच, मतलब ये लोग वो नहीं सोच रहे हैं कि रसिया के सिक्योरिटी पर क्या प्रभाव पड़ेगा। इन लोगों ने क्या किया है, इतना ज़्यादा थ्रेट ऑफ थ्रेट मतलब डर बना रहे हैं ये लोग जी सेवन कंट्रीज और यूरोपियन कंट्रीज, किस पर, रसिया पर। A boycott of Winter Olympics in China China by irrelevant Western official is heralded. Boycott बोला जा रहा है कि जो चाइना ने बॉयकॉट किया किसका, विंटर ओलंपिक्स का, वो बहुत एक अप्रासंगिक है। वेस्टर्न ऑफिशियल is heralded मतलब बहिष्कार किया, वेस्टर्न ऑफिशियल भी इसको बहिष्कार किया। But no boycott is threatened of the football world cup at Qatar. Qatar में एक फुटबॉल हुआ था, वर्ल्ड कप हुआ था, उसका कोई बॉयकॉट नहीं हुआ था और कोई इसका कोई डर नहीं था। An absolute monarchy where there are scant civil civil and political rights, workers rights are negligible and homosexuality is deemed illegal. और यहाँ पर कतर में, कतर में बोला जा रहा है कि एन एब्सोल्यूट मोनार्की, जहाँ पर कि एकदम राजतंत्र है, वेयर are scant, scant मतलब कम, सिविल, सिविल राइट्स है और पॉलिटिकल राइट्स है, वर्कर्स राइट्स आर निग्लिजिबल, और जो मजदूरों का अधिकार है एकदम ना के बराबर, and homosexuality is deemed illegal, और जो समलैंगिक है उसको क्या बोल, बोला जाए, अवैध बोला जाता है। वहाँ पर, वहाँ पर नहीं कैंसिल किया गया, मतलब वहाँ पर कोई बायकॉट नहीं हुआ, लेकिन चाइना में हुआ, ये बोला जा रहा है इसमें। The West instrument of choice for penalizing political adversities, adversaries is this unilateral sanctions of dubious legality in international law. बोला जा रहा है कि ये बोला जा रहा है कि the waste, waste मतलब जो पश्चिम राष्ट्र हैं वो बहुत उन सबके पास एक, एक अच्छा चॉइस है, पसंद तरीका है कि वो क्या कर रहे हैं, जो पेनलाइज मतलब क्या कर रहे हैं, उन पर आरोप लगा दे रहे हैं, आरोप नहीं मतलब सैंक्शंस लगा दे रहे हैं। एक एडवर्सरीज, एडवर्सरीज मतलब पॉलिटिकल एडवर्सरीज मतलब होता है जिन जो उनके विचारों से, उनके पॉलिटिकल व्यू से नहीं मिलते हैं, उनको क्या कर देते हैं, यूनिलेटरल सैंक्शंस मतलब एक तरफा प्रति, प्रतिबंध लगा देते हैं of dubious legality in international law. किस पर, विदेशी इंटरनेशनल मतलब अंतर्राष्ट्रीय नियम में वो एक कहकर उस पर सैंक्शंस लगा देते हैं। No audit has ever been taken of the immense suffering these sanctions inflict on innocent civilians. No audit कोई भी लेखा जोखा एवर बीन टेकन लिया गया है, immense suffering these sanctions inflict on innocent civilians, मतलब बोला जा रहा है कि जो ये जो सैंक्शंस लगा दिए जाते हैं किसी देश पर, इस सैंक्शंस का जो प्रभाव पड़ता है इनोसेंट सिविलियन पर, मतलब जिनकी कोई गलती नहीं है उन, उन लोगों पर जब ये प्रभाव पड़ता है उसकी बात को जाए कि कोई इसका लेखा जोखा नहीं लिया जाता है। The US Treasury list 36 group of multiple sanctions. जो यूएस के ट्रेजरीज है, ट्रेजरी लिस्ट होती है एक 36 ग्रुप ऑफ मल्टीपल सैंक्शंस, इसमें कितना 36 ग्रुप्स ऑफ 36 ग्रुप है, उसमें मल्टीपल सैंक्शंस हैं, जिसमें the latest of which is typically incentive measure against 7 Bangladeshi. और जो ये 36 ग्रुप हैं उसी में से एक अगेंस्ट लगा था किस पर, 7 बांग्लादेशियों पर, इंक्लूडिंग द पुलिस चीफ और पुलिस पर, just before the fiftieth anniversary of that nation's liberal, liberal, liberation from American ally Pakistan. और जिसमें कि उसके, अ, बांग्लादेश के 50वीं वर्षगांठ पर जब आज़ाद हुआ था, 50वीं व-, जबकि 1972 में, इकहत्तर में, उन्नीस सौ इकहत्तर, सॉरी, उन्नीस सौ इकहत्तर में आज़ाद हुआ था, तो अब आज 50 साल हो गया है उस समय, तब की बात कर रहे हैं कि उन दिन उस पर sanction. US for the world oldest democracy to arbitrate on fundamental rights of other is ironic for a country where in 12 month ending March 2021 its police murder 37 African American people per million against 15 per million whites when African American comprise only 13% of the population. बोला जा रहा है कि जो विश्व की सबसे ओल्डेस्ट डेमोक्रेसी है, लोकतंत्र है, कौन? यूएस, जिसमें क्या हो रहा है ना, आर्बिट्रेट मतलब मनमानी तौर पर लोगों के मौलिक अधिकारों पर क्या किया जा रहा है, अत्याचार किया जा रहा है। वे बोला जा रहा है कि 12 मंथ में 2021 के जब मार्च में जब 12 मंथ हुए थे उसमें its police murder 37 African American लोगों की मदर मर्डर हो गया था। किस पर? 10 लाख लोगों पर। 1 मिलियन में 10 लाख होता है, 10 लाख लोगों पर थर्टी, थर्टी सेवन में 37 लोगों के, और जबकि वाइट लोगों का कितना हुआ था, 15 लोगों का, 10 लाख पे 10 लाख लोगों में 15 लोगों का बस मर्डर हुआ था। When African American comprise only 13%, जबकि अफ्रीकन अमेरिकन की जनसंख्या कितनी, केवल थर्टी परसेंट, 13% है। The Summit for Democracy hosted by US President Joe Biden was predictably confused about its participant. बोला जा रहा है कि जो समिट हुआ था डेमोक्रेसी के लिए, लोकतंत्र के लिए, वो प्रिडिक्टिवली मतलब कंफ्यूज, मतलब वो एक अनुमान जो लगा रहा है वो कंफ्यूज, कंफ्यूज दे रहा है, कंफ्यूजन टाइप दे रहा है, क्योंकि because not every democracy is liberal. बोला जा रहा है कि not every democracy, प्रत्येक जो लोकतंत्र होता है एक उदारवादी नहीं होता है and not every society considered liberal is fully democratic. और ये बोला जा रहा है कि और ना ही कोई एक उदारवादी सोसाइटी है, समाज है, वो पूरी तरीके से लोकतांत्रिक होगी। Meaningful summit should be global in attendance and concentrate on pressing problem such as inequality, climate change, arm controlling, arm control on earth and space. बोला जा रहा है कि हमें मीनिंगफुल समिट बुलानी चाहिए और उसमें क्या होना चाहिए, एक ग्लोबल मतलब हर राज्य, हर स्टेट के, हर देश के, सॉरी, हर देश के लोग उसमें आएँ और किस पर बात हो, इनइक्वलिटी पर हो, क्लाइमेट चेंज पर हो और arms control on earth, arms control on earth मतलब जो अर्थ पर जो प्राकृतिक संसाधन है उस पर कितना यूज कैसे, ये सब इसकी बात हो। और इन स्पेस, स्पेस में आ, कि कोई अंतरिक्ष बना, अंतरिक्ष यान बना रहा है, चाहे कोई भी कुछ बना रहा है, मिसाइल बना रहा है, इन सब चीज़ों को लेकर कंट्रोल होना चाहिए। और इन्होंने जो, जिन्होंने ये एडिटोरियल लिखा उसका ना, उनका नाम है Krishnan Srinivasan is a former foreign secretary. ये एक प्राचीन पूर्व के फॉर्मर मतलब होता है एफ ओ आर फॉर्मर मतलब पूर्व फॉरेन सेक्रेटरी सचिव रह चुके हैं, मतलब विदेशी सचिव रह चुके हैं। Thank you.